हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम synonym, antonyms, one word substitutions और आपकी idiom phrases, Spelling Test को देखेंगे। आप अपने साथ एक पेन एंड कॉपी ज़रूर रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को नोट करते चलें। देखिए, आपको हर ऑप्शन के आपको सिनोनिम्स देखने को मिलेंगे और उनके वर्ड मीनिंग्स आपको देखने को मिलेंगे, तो आप साथ साथ में नोट करते चलें। आपको इस वीडियो में कम से कम 200-300 वर्ड्स देखने को मिलेंगे, तो आप ज़रूर नोट करें, आपके लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूबल और इम्पॉर्टेंट रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम विद Synonym. फर्स्ट क्वेश्चन है आपका शेफ, तो इसका आपको Synonym बताना है। तो शेफ का जो आपका मतलब होता है वो होता है आपका, Hindi में अगर हम बात करें, मसलना। तो इसका जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी, इरिटेट। शेफ के हम और Synonym, सिनोनिम्स के बारे में बात करते हैं। प्रेस हार्ड, जब आप किसी को जोर से प्रेस करते हैं तो इरिटेशन हो सकती है, या फिर rub to pieces, rub to pieces, या क्या हो सकता है ग्राइंड, जिस ग्राइंडर होता है घर में यूज़ करते हैं हम, क्रश। तो ये है आपके शेफ के Synonym. तो आपका ऑप्शन बी राइट आंसर। बाकी सेफ जो है ये आपको पता ही है, तो इसे हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फेलिसिटी। आपको फेलिसिटी का Synonym बताना है, तो बात करते हैं फेलिसिटी होता क्या है। परम सुख, परम सुख, या जिसे हम कह सकते हैं परमानंद या आनंद, आप जो भी कहें। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्लिस। ब्लिस का मतलब भी आनंद ही होता है। तो आप अगर फेलिसिटी के सिनोनिम्स देखें तो क्या-क्या हो सकते हैं। प्लेजर, ये तो आपको पता ही होगा। फिर करते हैं इंजॉय या इंजॉयमेंट, और जी आपके हो सकते हैं joy, happiness, delight, prosperity, prosperity समृद्धि जिसे हम कहते हैं प्रॉस्पेरिटी, और हैप्पीनेस होगा। एक वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा, एक्स्टेसी। ज़्यादातर आप इसे अपने, अगर आपके फ्रेंड्स होंगे इंस्टाग्राम या फेसबुक के जो आपके कैप्शंस होते हैं, तो जब कहीं जाते हैं तो अब जनरली एक्स्टेसी वाला आपको दिख ही जाएगा कहीं ना कहीं। एक्स्टेसी आप ज़रूर याद रखें, ब्लिस।
देखिए English को हमें जो सीखना है, आप देखिए अगर इन चीज़ों को अच्छे से सीखेंगे तो आपकी डे टू डे लाइफ में भी यूज़ होगा, एक अच्छा इंप्रेशन बनेगा। बिकॉज आपको पता है आज जिसे English नहीं आती है, अच्छी नहीं आती, उसे लोग मतलब अच्छे से मानते ही नहीं, अच्छे से बिहेव ही नहीं करते। आप किसी भी ऑफिस में चले जाएं, अगर आपकी English अच्छी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सभी जगह ऐसा होता है, बट आज के टाइम में आपको पता है शो ऑफ का एक ज़माना ही बन चुका है। लोग आपको आपकी कम्युनिकेशन पर ही जज कर लेते हैं। हो सकता है आप बहुत अच्छे इंसान हो, आपको बहुत नॉलेज हो, बट अगर आप कन्वे नहीं कर पाते हैं, क्योंकि आपका फर्स्ट इंप्रेशन आपका बॉडी लैंग्वेज, देन आपका जो वर्बल कम्युनिकेशन होता है, वो चीज़ें बहुत मैटर करती है। तो आप, मैं ये नहीं कह रहा कि आप शो ऑफ करने के लिए English सीखें, बट आप अपने लिए सीखें, आपकी स्किल्स में ऐड होगी, आपके लिए आगे काम आएगी, तो आप इसे ज़रूर सीखें। तो बात करते हैं <coughs> मिजरी, तो आपको पता ही है, जो आपकी बुरी कंडीशन होती है उसे हम मिजरी ही कहते हैं। और आपकी अगर हम बात करते हैं ग्रिफ, तो इसका मतलब होता है गहरा शोक, शोक, शोक सॉरी। और इसका हम कह सकते हैं आपका जो सैडनेस हो सकती है ग्रिफ का, रिग्रेट हो सकता है आपका, और क्या हो सकता है सॉरो यानी कि दुख। एक वर्ड है आपका वो, इसका मतलब होता है शोकाकुल, मतलब आपको बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, शोकाकुल। तो आप ये साथ साथ में देखिए नोट करते भी चलें, आप इसे एज अ मॉक टेस्ट भी लें। आपको बहुत से देखिए बहुत लंबी वीडियो होने वाली है, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, आप अपने नोट्स भी साथ में बनाते चलें। बाकी आपको ट्रबल का तो पता ही है। नेक्स्ट है आपका ग्रेव, तो इसका जो राइट आंसर है, इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी सीरियस। जो ग्रेव का देखिए एक तो होती है आपकी कब्र, एक होता है आपका गंभीर, गौतम गंभीर वाला गंभीर, ठीक है। तो यहाँ से तो आपका सीरियस ही बनेगा। डेड स्टील, सैड तो आपका स्टील तो आपको पता होता है, ठहराव, तो ये तो आपको पता ही है। नेक्स्ट है आपका इन्वेक्टिव। <coughs> इन्वेक्टिव का मतलब क्या होता है? इन्वेक्टिव का मतलब होता है फटकार, फटकार या लताड़ना। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी एब्यूजिव। तो इन्वेक्टिव के अगर हम सिनोनिम्स देखें क्या हो सकता है, एब्यूज, उसी से आपका एब्यूजिव बना है, एब्यूज हो गया आपका। Rebuke, R E B U K E, scold डांटना, Swear word, S W E A R W O R D. और क्या हो सकता है, लेक्चर, लेक्चरबाजी आप समझते ही हैं। तो ये हो गया आपका जो राइट आंसर था एब्यूजिव। बात करते हैं आपके नेक्स्ट की, डिस्क्रीट। तो डिस्क्रीट का क्या होगा? डिस्क्रीट का पहले मतलब जानते हैं, सावधान, सावधान इंडिया, सावधान या सतर्क। तो इसका जो हमारा आप तो समझ समझ चुके होंगे, इसका जो Synonym होगा केयरफुल। तो क्या क्या हो सकते हैं इसके Synonym? एक हो सकता है आपका कॉशियस, कई बार पूछा जाता है cautious, C A U T I O U S. Guarded, G A U R D E D, guarded. या हो सकता है आपका sensible, S E N S I B L E. तो ये हो गया आपके। फिर यहाँ पर जो आपका एक वर्ड है मुंडेन, इसका मतलब होता है साधारण या आपका कह सकते हैं मामूली या फिर नॉट इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग। नेक्स्ट है आपका हाइब्रिड। <coughs> हाइब्रिड तो आपने सुना तो सुना ही होगा। तो हाइब्रिड का जो होता है हमारा ऑप्शन बी कॉम्पोजिट, जो दो चीज़ों से मिलकर बना होता है उसे हम कॉम्पोजिट कहते हैं। होमोजीनियस जिसमें आपको पता है ये आपकी सेम क्वांटिटी होती है। प्योर तो आपको पता ही है, लव का आपको पता ही है। तो ऑप्शन बी इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी कॉम्पोजिट। नेक्स्ट है आपका विंडिक्टिव। विंडिक्टिव क्या होता है? तो देखिएगा इसका जो मतलब होता है कि अगर आप किसी को हर्ट करते हैं विदाउट गुड रीज़न, जानबूझकर आप किसी को हर्ट करते हैं और आपके पास एक अच्छा रीज़न भी नहीं है उसे हर्ट करने का, उसे कहते हैं विंडिक्टिव। तो विंडिक्टिव का मतलब होता है रिवेंजफुल। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। और क्या हो सकता है इसका? अनफॉरगिविंग। अनफॉरगिविंग इसका Synonym हो सकता है bitter, B I double T E R, malicious, M A L A C I O U S, malicious, या हो सकता है nasty, N A S T Y. Next है आपका टिल्ट। टिल्ट का तो आपको पता ही है, टिल्ट का होता है आपका ऑप्शन डी स्लांट। नेक्स्ट है आपका पिथी। तो पिथी का क्या होगा तो देखते हैं इसका। पिथी का जो मतलब होता है वो होता है आपका स्पष्टता, स्पष्टता, और जिसे कहते हैं हम कि expressed in very clear way और इन अ डायरेक्ट वे, उसे कहते हैं हम पिथी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ब्रीफ। तो और Synonym क्या हो सकता है? Concise, C O N I C E, laconic, laconic. Laconic का मतलब होता है अति संक्षिप्त, या जिसे हम कहते हैं नपातुला, नपातुला। और क्या हो सकता है? Summary, S U double double A sorry S U double M A R Y, summary. तो ये थे आपके इसके Synonym. वर्बोस का मतलब क्या होता है? वर्बोस का मतलब होता है कि जितने शब्दों की आपको ज़रूरत है आप उससे ज़्यादा उन्हें यूज़ कर रहे हैं, तो उसे कहते हैं वर्बोस। और आपने एक याद रखना है कि जो इंसान बहुत ज़्यादा बोलता है उसे क्या कहते हैं? Loquacious, L O Q A C I O U S, loquacious. आपको मुझे बताना है कि जो बहुत कम बोलता है उसे हम क्या कहते हैं, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। बात करते हैं ऑप्शन डी की, अनएब्रिज्ड। तो इसका जो हमारा मतलब होता है, इसका मतलब होता है तमाम। और इसके जो हमारे Synonym हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं? एंटायर, होल, संपूर्ण, through sorry thorough, T H O R O U G H. और क्या हो सकता है? Detailed, extensive, elaborate, E L A B O R A T E, comprehensive. तो देखिए ये आपके सारे Synonym बन रहे हैं ऑप्शन डी के, अनएब्रिज्ड। तो आप ये ज़रूर याद रखें। नेक्स्ट है आपका डेस्पिकेबल। इसका मतलब क्या होता है? आ, इसका जो पहले तो हम इसका मतलब जानते हैं, फिर इसका हम आंसर जानेंगे। निंदनीय, निंदनीय। तो अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसका जो Synonym होगा वो क्या होगा, वो होगा आपका ऑप्शन ए हेटफुल। क्या हो, और क्या हो सकता है? और हो सकता है आपका evil, unpleasant, U N P L A S E N T. और हो सकता है आपका scurvy, S C U R V E, sorry. तो ये हो सकते हैं इसके आपके सारे Synonym. नॉन कैलेंस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है उदासीनता, उदासीनता।
और क्रेडिटेबल का मतलब होता है कि ये आपकी क्रेडिबिलिटी बनती है, मतलब ऑफ गुड स्टैंडर्ड या आपका जिम्मेवारी बनती है। देखिए हर शब्द के अपने अपने मीनिंग बन सकते हैं, आप किस तरीके से उसे यूज़ कर सकते हैं। क्रेडिबिलिटी भरोसा भी हो सकता है, तो अलग-अलग हम इसे यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं हमारा जो नेक्स्ट Synonym है इक्वेनेमिटी। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है आपका ऑप्शन सॉरी सम भाव। तो <clears throat> इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी काल्म, मतलब शांत। तो इसके क्या क्या Synonym हो सकते हैं? सेमनेस, बैलेंस, इक्विलिब्रियम, सिमेट्री। तो ये आपके सारे Synonym बनेंगे इक्वेनेमिटी के। एराउजल का मतलब होता है, अराउजल का मतलब जब आप में काम उत्तेजना, तो ये होता है आपका ऑप्शन सी। बात करते हैं नेक्स्ट हमारा जो Synonym है प्लॉडिट। प्लॉडिट का मतलब होता है प्रशंसा, यानी कि शाबाशी। तो अब आप देख ही चुके होंगे जिसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी प्रेज। क्रिटिसिज्म तो आपको पता ही है, क्रिटिसिज्म का बताने की ज़रूरत नहीं है। जियर यानी जीयरिंग का मतलब होता है, इसका मतलब होता है जब आप किसी का उपहास करते हैं या फिर आप किसी के लिए रूड कमेंट्स पास करते हैं, मतलब किसी के बारे में बुरा बोलना या उसको मतलब उसका मजाक उड़ाना, यही आपका होता है jeer, J double E R. Silence आपको पता ही है। नेक्स्ट है आपका रेमिनिसिस। रेमिनिसिस का मतलब होता है अगर आप जो अतीत की जो हम मतलब या पास्ट की जो हमारी सुखद बातों की चर्चा करना, जो पास्ट में आपके अच्छे इवेंट्स होते हैं, जो भी आपकी मेमोरीज होती है, अच्छी मेमोरीज होती है, उनके बारे में बात करने को हम कहते हैं रेमिनिस। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा, अब देखिए क्या होगा, इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए रिमेंबर, जो आप पुरानी बातों को याद करते हैं। बाकी आपके फॉरगेट, डिस्कवर, हैंग ये तो आपको पता ही होंगे। नेक्स्ट है आपका रिपंजेंस। रिपंजेंस इसका जो हमारा मतलब होता है घृणा। तो घृणा का क्या होगा आपका, घृणा का मतलब होता है आपका एवर्जन। Synonym ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। और क्या क्या हो सकते हैं, डिसलाइक हो सकता है अगर आप किसी को, और क्या कर सकते हैं, हेट हो सकता है आपका, हेट्रेड, और हो सकता है आपका डिसटेस्ट, और हो सकता है आपका disgust, D I S G U S T, antipathy, antipathy. तो ये हो गए आपके सारे सिनोनिम्स। नेक्स्ट है आपका म्यूनिफिसेंट। इसका क्या होगा, इसका जो हम देखते हैं Hindi में, इसका जो आंसर, सॉरी, इसका जो ट्रांसलेशन होती है अत्यधिक उदार, मतलब कि एक्सट्रीमली जेनरस। तो ऑप्शन बी इसका जो राइट आंसर होगा। बिग हार्टेड, बिग हार्टेड बड़े दिल वाला उदार व्यक्ति, बिग हार्टेड, सॉरी हार्टेड की स्पेलिंग गलत लिख दी, हार्टेड। और हो सकता है bounteous, B O U N T E O U S, या हो सकता है आपका charitable, C H A R I T A B L E. और हो सकता है आपका freesome, F double R E S O, sorry free हो सकता है, और हो सकता है आपका fulsome, F U L S O M E, और liberal, L I B E R A L. तो ये आपके सारे जो Synonym है वो है आपके म्यूनिफिसेंट के। स्टिंजी, स्टिंजी का मतलब होता है आपका कंजूस, या जिसे हम मक्खी चूस भी कहते हैं, बट वो थोड़ा अलग हो जाता है। कंजूस होता तो एक ही है बट अच्छी सेंस नहीं देता, कंजूस आप कह सकते हैं, स्टिंजी। और स्पार्स का मतलब क्या होता है, स्पार्स का जो मतलब होता है स्मॉल इन क्वांटिटी, मतलब कम मात्रा में, स्मॉल इन क्वांटिटी। तो ये हो गए आपके। अगर आपको देखिए वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आप शेयर कर सकते हैं तो और भी बेटर है। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आप देख सकते हैं कि देखिए वीडियो में आपको बहुत कुछ मिल रहा है, अब आप पे डिपेंड करता है आप लेना चाहते हैं या नहीं। <coughs> और देखिए English ऐसी चीज़ है, कोई भी लैंग्वेज, English ही नहीं कोई भी सब्जेक्ट हो गया, आप एक ही दिन में उसे नहीं कर सकते। आपको ये वीडियो भी बार बार देखनी पड़ेगी, तब जाकर आपको ये चीज़ें याद रहेंगी। तो देखते हैं हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका रेपुडिएट। इसका मतलब है हमारा परित्याग, परित्याग मतलब छोड़ छाड़ना। और इसका जो हमारा Synonym होगा, Synonym है रिनाउंस। तो और क्या हो सकते हैं इसके, और हो सकते हैं रिजेक्ट, गिव अप, डिनाई, डिस्प्यूट, डिसमिस और हो सकता है आपका रिफ्यूट। तो ये सारे आपके Synonym है रेपुडिएट के। नेक्स्ट है आपका रैम्पेंट। तो रैम्पेंट का जो आपका मतलब होता है, जैसे मतलब आपकी जो बुरी चीज़ें होती हैं उसका अनकंट्रोल रूप में आपका फैलना। जैसे आपका कोरोना वायरस था तो वो आपका अनकंट्रोल्ड ही फैल गया था, तो उस तरीके की चीज़ों को आप रैम्पेंट कह सकते हैं। या तो इसका जो हमारा Synonym होगा वो क्या होगा, उसका जो Synonym आपको पता चल चुका है एक्सेसिव, मतलब बहुत ज़्यादा। और रैम्पेंट का और क्या मतलब हो सकता है, अनकंट्रोल्ड, जैसे मैंने कहा अनकंट्रोल्ड हो गया। Unrestrained, unrestrained, S T R A I N E D. Unhacked, unhacked, A H A C K E D. तो ये सारे आपके रैम्पेंट के Synonym हो गए। बाकी रेयर, जेंटल, लिमिटेड ये आपको पता ही है। नेक्स्ट है आपका परप्लेक्स। परप्लेक्स का मतलब होता है उलझा हुआ। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, ऑप्शन बी, बी वाइल्डर। और क्या हो सकता है इसके, ट्रबल्ड, ट्रबल्ड और पजल्ड, पजल्ड, अनसर्टेन, ये सारे आपके परप्लेक्स के Synonym हैं। नेक्स्ट है आपका मैमथ। ये तो आपको पता ही होगा, मैमथ का मतलब होता है एक्सट्रीमली लार्ज, या जिसे हम विशाल का या बहुत बड़ा होता है उसे कहते हैं मैमथ। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option D, gigantic. Option D आपका राइट आंसर है। बात करते हैं हम आ, और क्या हो सकते हैं इसके, एनॉर्मस। आप इस वर्ड ज़रूर याद रखें, enormous. Huge, jumbo, J U M B O, तो आप ये भी ज़रूर याद रखें। <coughs> बात करते हैं आपके मैग्निफिसेंट। इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली इम्प्रेसिव, जो बहुत ही अट्रैक्टिव हो, बहुत शानदार जिसे हम कहते हैं उसे कहते हैं मैग्निफिसेंट। जनरली आपने ये आपके जो डांस शोज होते हैं उसमें जो आपके जजेस होते हैं, मैंने भी उन्हीं के से ही सुना था कि मैग्निफिसेंट, तो मैंने जब चेक किया तो काफ़ी टाइम पहले, तो इसका मतलब मैंने भी देखा कि एक्सट्रीमली इम्प्रेसिव, क्योंकि प्रेज ही कर रहे होंगे तो कुछ अच्छा ही है। तो देखिए जनरली हम कोई भी लैंग्वेज है, कुछ भी है, आप तीन चार तरीक़ों से ही सीख सकते हैं। आप देख के सीख सकते हैं, सुन के सीख सकते हैं, पढ़ के सीख सकते हैं। आपको अपना जो भी कुछ भी आप टीवी देख रहे हैं तो वहाँ पर कुछ ना कुछ आपको देखने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा। तो देखिए आपको थोड़ा अटेंटिव होना पड़ता है चीज़ों को सीखने के लिए।
अब आपने भी हज़ार बार मैग्निफिसेंट सुना होगा, मैमथ सुना होगा, बट कुछ लोग उसे सर्च कर लेते हैं कि इसका मतलब क्या होता है, कुछ लोग उसे ऐसे एक्वायर कर लेते हैं और जानते नहीं। तो अगर हम थोड़ा सा लेज़ी वन छोड़ दें तो चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती हैं। बात करते हैं मिनिस्क्यूल। मिनिस्क्यूल का मतलब क्या होता है? मिनी का मतलब तो पहले ही छोटा होता है, तो मिनिस्क्यूल का मतलब होता है वेरी स्मॉल, वेरी स्मॉल। पर्लियस का, पर्लियस का मतलब होता है, इसका मतलब होता है जोखिम। और क्या हो सकता है? डेंजरस, ये तो आपको पता ही है, dangerous. Hazardous, H H A Z A R D O U S. और क्या हो सकता है? रिस्कफुल, रिस्कफुल। तो ये आपके सारे Synonym हो गए। नेक्स्ट है आपका लीथल। लीथल का मतलब होता है आपका जानलेवा, और इसके आपका जो Synonym होगा फेटल, ऑप्शन भी आपका राइट आंसर है। और क्या हो सकते हैं इसके? डेडली, और है आपका baleful, B L E F U L, baleful. Killer, एक शायद एक गाना भी था लीथल कॉम्बिनेशन, बिलाल सईद का शायद। तो आपको आपने देखा होगा कि आपको आ, कुछ वर्ड तो आपको पंजाबी गानों से ही मिल जाते हैं, या फिर आपके जो Hindi गाने होते हैं, पंजाबी गानों में तो आपके ज़्यादातर आपके English वर्ड ही यूज़ करते हैं वो, तो आप ऐसे ऐसे भी ज़रूर ध्यान रखें। तो देखिए आपके ट्वेंटी क्वेश्चन थे सिनोनिम्स के, तो आप खुद देख सकते हैं कि मैंने ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको ज़रूर करवाए हैं, बट आपको मैंने कितने और इसके सिनोनिम्स भी बताए हैं। और देखिए जब आप ऐसे चीज़ों को करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको वो इंटरलिंक ही मिलेंगे, आप आगे भी देखेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ लाइक करें, आप अपनी कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दें, आपको वीडियो पसंद आई नहीं आई, मुझे ऐसी वीडियो बनानी चाहिए, आपके लिए हेल्पफुल नहीं है या नहीं है, तो आप वो ज़रूर मुझे बताएं। बात करते हैं हमारे एंटोनियम्स की, यानी कि आपके विपरीत शब्द। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट वर्ड है आपका प्रेडिकामेंट। प्रेडिकामेंट का मतलब होता है आपकी स्थिति या फिर दशा। और क्या हो सकता है इसका? इसका मतलब हो सकता है सिचुएशन, लोकेशन, केस, स्टेट। ये तो हो गए आपके प्रेडिकामेंट के सिनोनिम्स। अब इसका उल्टा <coughs> क्या होगा? इसका जो हमारा उल्टा होगा वो आपका सॉल्यूशन। प्रेडिकामेंट आपकी दशा, दुर्दशा या प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी सॉल्यूशन। बाकी कंडीशन, हार्डशिप तो आपके इसी के ही सिनोनिम्स हो गए। नेक्स्ट है आपका प्रेपोस्टरस। प्रीपोस्टरस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है निरर्थक, जिसका कोई अर्थ ना हो।
आ, इसका जो आपकी सिनोनिम्स क्या हो सकते हैं, इसके Synonym हो सकते हैं silly, S I double L Y, और हो सकता है रिडिकुलस, ये तो आपने बहुत बार सुना होगा, रिडिकुलस थिंग, तो ये आप ज़रूर याद रखें। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी रीजनेबल, जिसका कुछ अर्थ निकलता हो। एक्सेसिव आपको पता है, इनक्रेडिबल तो होता है आपका अतुल्य, तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका पियर। पियर का मतलब होता है आपका समकक्ष, समकक्ष, और तो जिसका Antonym होगा ऑप्शन डी इंफीरियर, जो आपके बराबर का ना हो। नेक्स्ट है आपका डिनाउंस। डिनाउंस का मतलब क्या होता है? डिनाउंस का मतलब होता है आरोप लगाना। जैसे आप सुनते हैं कि दोनों पार्टियों ने आरोप प्रत्यारोप लगाया, मतलब आपस में ही आरोप लगाना, तो डिनाउंस वही हुआ आपका आरोप। तो आरोप का मतलब जो आपका ऑपोजिट होगा, ऑपोजिट क्या होगा इसका? इसका ऑपोजिट होगा अपलॉड, यानी कि उसकी शाबाशी करना या तारीफ करना, इस तरीके से ही होगा अपलॉड। डिनाउंस के अगर हम देखें आपके जो सिनोनिम्स होंगे डिनाउंस के, वो क्या होंगे? एक हो सकता है आपका impute, I M P U T E, और क्या हो सकता है क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज तो आपको पता है। एक हो सकता है आपका कास्टिगेट, और एक हो सकता है आपका डिक्राई, डिक्राई। विलिफाई भी आपका वही है, डिनाउंस का ही Synonym है। तो यहाँ पर जो अपलॉड है वो आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका फ्लैम्बॉयंट। फ्लैम्बॉयंट का मतलब क्या होता है? चमकीला या फिर आपका चानदार, सॉरी चमकदार। और क्या Synonym हो सकते हैं इसके? Synonym हो सकते हैं कॉन्फिडेंट, एनर्जेटिक या फिर फैंसी। तो इन चीज़ों का आपका ऑपोजिट क्या होगा, इसका उल्टा क्या होगा? इसका जो आपका उल्टा होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी मॉडेस्ट। ग्लैमरस तो आपको पता ही है, कलरफुल, स्पोर्टी, ये सारी चीज़ें आपकी फ्लैम्बॉयंट होती है, चमकीली, भड़काऊ या चमकदार। मॉडेस्ट आपका थोड़ा शालीन होता है, तो आप ये ज़रूर याद रखें। नेक्स्ट है आपका सीवियर। सीवियर का मतलब होता है गंभीर। मैंने आपको अभी भी एक वर्ड कराया था जिसका मतलब था गंभीर, तो आप वो ज़रूर याद रखें। वो वर्ड था आपका grave, G R A V E. तो इसका जो हमारा Antonym होगा, पहले हम इसका आंसर देख लेते हैं। सीवियर का मतलब होता है गंभीर और माइल्ड का होता है कम। जैसे हम बोलते हैं कि मुझे माइल्ड सा फीवर है, मतलब कम बुखार है, तो आप ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं। मीडियोकर तो आपको पता होता है जो बीच में ही हो। मेटिकुलस का मतलब क्या होता है? मेटिकुलस मैंने आपको अभी बताया था, मेटिकुलस का मतलब होता है सूक्ष्म।
या जिसे हम कह सकते हैं subtle, S U B T L E, subtle. और मोरोस का मतलब क्या होता है? मोरोस का मतलब होता है उदास। तो आपने जो इसका राइट आंसर देखा था option D mild. Reprimand, reprimand का मतलब क्या होता है? ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। रेप्रीमेंड का मतलब होता है डांटना, और अभी हमने अभी कहीं पढ़ा था डांटने के बारे में, तो मैंने आपको बताए भी थे। इसका जो एक तो Synonym होता है rebuke, R E B U K E, और एक होता है आपका एडमोनिशमेंट। ये आपके लिए एक नया वर्ड है, एडमोनिशमेंट, S H M E N T. Reprimand का डांटना, फटकारना, यही चीज़ होती है। तो इसका जो ऑपोजिट होगा, उल्टा होगा, फॉरगिवनेस, माफ़ कर देना। पनिशमेंट, लेक्चर, ब्लेम, ये आपके सारे ही Synonym है रेप्रीमेंड के। नेक्स्ट है आपका डोसाइल। डोसाइल का मतलब क्या होता है? डोसाइल का मतलब होता है इजी टू कंट्रोल, जो शांत करना इजी हो। और क्या हो सकता है इसका? ओबिडेंट मतलब आज्ञाकारी, और ड्यूटीफुल। तो ये हो गए आपके सारे Synonym. अब इसका हम देखते हैं Antonym क्या होगा। इसका जो हमारा Antonym होगा वो का ऑप्शन डी ऑपोजिंग, मतलब डोसाइल तो हुआ जिसे आप इजीली कंट्रोल कर सकते हैं, ऑपोजिंग वाला मतलब जिसे आप आ, उसका जो अपोज कर रहा है, रोक रहा है, तो वो हो गया आपका option B right answer. Controllable तो इसका ही Synonym हुआ, डोसाइल का ही, माइल्ड भी, और सब सर, सब सर्वियंट, इसका जो मतलब होता है अत्यधिक आज्ञाकारी, या जिसे वो कहते हैं हम जी हजूरी करने वाला। तो आप ये ज़रूर याद रखें, सब सर्विएंट। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है, सॉरी ऑप्शन डी आपका आ, क्या हुआ, अत्यधिक आज्ञाकारी या अजी हजूरी। जो आंसर था आपका ऑप्शन बी ऑपोजिंग, डोसाइल का ऑपोजिट। नेक्स्ट है आपका रीट्रेंच। रीट्रेंच का मतलब क्या होता है? जब आप अपने खर्चों में कटौती करते हैं या खर्च जब आप घटाते हैं उसे कहते हैं हम रीट्रेंच। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए रीवैम्प, यानी कि नवीकरण। रीट्रेंच की अगर हम बात करते हैं, रीट्रेंच के और क्या हो सकता है, इकोनोमाइज, इकोनोमाइज। रीट्रेंच का मतलब एक और भी होता है, जब आपको जॉब से निकाल दिया जाता है, जॉब से निकालने को भी क्या कहते हैं, रीट्रेंच। तो आप ये भी ज़रूर याद रखें। हम सॉरी, जो इसका सॉरी रीट्रेंच का जो आपका ऑपोजिट होगा वो आपका ऑप्शन डी होगा रिक्रूट, वो आपका रीवैम्प नहीं होगा। रीवैम्प का तो नवीकरण आपका इसका अर्थ होगा। रीट्रेंच यहाँ पर जो मतलब है वो है आपका जॉब से निकालना, तो उसका मतलब होगा आपका ऑप्शन डी रिक्रूट, इसका उल्टा ये होगा। हम सॉरी, मुझे भी ध्यान नहीं रहा। आइए चलते हैं हमारा जो नेक्स्ट है।
नेक्स्ट है आपका नेफेरियस। तो इसका जो मतलब होता है वो होता है आपका पापी, या जिसे हम कहते हैं दुष्ट। तो दुष्ट का जो हमारा ऑपोजिट वर्ड होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी प्लीजिंग, जो आपको खुशी दे। नेफेरियस के जो आपके सिनोनिम्स हो सकते हैं, सेम शब्द हो सकते हैं, वो है आपके क्रिमिनल या इमोरल। इन्फर्नल का मतलब होता है यहाँ पर जब आप एक्सट्रीमली हैप्पी होते हैं, बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, उसे कहते हैं इन्फर्नल। तो आप ऐसे ऐसे वर्ड यूज़ कर सकते हैं, जैसे अगर आप अपना सोशल मीडिया यूज़ करते हैं तो आप एक्सट्रीमली हैप्पी लिखने की जगह लिख सकते हैं इन्फर्नल। तो ऐसी ऐसी चीज़ें आप ज़रूर ट्राई करें अगर आप यूज़ करते हैं, अभी तो ना ही करें, बट जब आपका एग्ज़ाम एंड हो जाए। नेक्स्ट है आपका मेलनकॉली। इसका मतलब क्या होता है? आ, ये ऐसी फीलिंग होती है दुख की जो आपकी बहुत टाइम तक चलती है या रहती है, उसे कहते हैं मेलनकॉली। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी चीयरफुल। और इसके देखिए डिस्ट्रॉयड, मूडी, लो, ये आपके सारे इसके Synonym है। बात करते हैं हम इसका एक और Synonym देख लेते हैं, pensiveness. Pensiveness, P E N S I V E N E double S, या फिर डी सॉल्यूशन, ये सारे इसके Synonym मेलनकॉली के। ऑपोजिट है आपका चीयरफुल। नेक्स्ट है आपका कन्वल्यूजन, कन्वल्शन। कन्वल्शन इसका जो आ, मतलब होता है, इसका क्या मतलब होता है, आपकी जो बॉडी की सडन मूवमेंट होती है जिसे आप कंट्रोल ही नहीं कर सकते हैं, उसे कहते हैं कन्वल्शन। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी रेस्टफुल। जब आपकी मूवमेंट का तो आपको पता ही है आपका रेस्टफुल ही ऑपोजिट होगा। और क्या कह सकते हैं आप इसके जो Synonym हो सकते हैं, या फिर seizure, S S E I Z U R E, तो आप ये ज़रूर याद रखें। बाकी आपके शेकिंग, रेस्टफुल, रेस्टफुल तो आपका ऑपोजिट हुआ, शेकिंग मतलब हिलना, डिजास्टर आपको पता ही है। नेक्स्ट है आपका स्कैंटी। स्कैंटी का मतलब होता है अल्प, मतलब छोटा, और इसका हो सकता है लिटिल, स्लाइट या स्पेयरिंग। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन है प्रोफ्यूज। प्रोफ्यूज का मतलब होता है विपुल, विपुल का मतलब प्लेंटी, मतलब बहुत सारा, अल्प का आपका ऑपोजिट हो गया प्लेंटी। स्मॉल, प्रिसाइज, कंसाइज, ये सारे ही स्कैंटी के सिनोनिम्स हैं।
तो ये तो आपका हो चुका है सीवियर, अभी मैंने आपको बताया था। सीवियर का ऑपोजिट क्या होगा? सीवियर का ऑपोजिट होगा आपका माइल्ड, ये हम कर चुके हैं। और आपका नेक्स्ट है आपका मीगर। मीगर का मतलब होता है टू स्मॉल, बहुत छोटा। तो देखिए कितने बन रहे हैं यहाँ से। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपको पता है प्लेंटीफुल, स्कैंटी, प्रीमियम, इनएडिक्वेट, ये सारे आपके Synonym है। ऑपोजिट आपका हो जाएगा plentiful, option B is the right answer. Next है आपका एमिनेंट। एमिनेंट का मतलब होता है आपका प्रख्यात, या जिसे कहते हैं प्रतिष्ठित, यानी कि फेमस, नोटेड, रेनाउंड पर्सनैलिटी कहते हैं ना जिसे हम R E N O W N E D, या जिसे कहते हैं हम illustrious, illustrious I L U I double L U S T R I O U S. तो इसका जो हमारा <coughs> ऑपोजिट वर्ड होगा वो क्या होगा? इनकॉन्स्पियस। तो इसका जो ऑप्शन सी इसका हमारा राइट आंसर होगा, जो मतलब नॉट इजीली नोटिस, जो मतलब इजीली आप जिसे नोटिस नहीं करते हो। एमिनेंट तो आपके होते हैं जो बहुत ही प्रतिष्ठित व्यक्ति, तो आपको पता ही है क्या होते हैं नोटेड। और एग्जॉल्टेड का मतलब होता है ऊंचा। देखिए करेक्ट प्रोनाउंसिएशन आप देख लीजिएगा क्योंकि मैंने नहीं देखी, कुछ वर्ड्स मुझसे भी प्रोनाउंस नहीं हो पा रहे हैं इजीली, तो आप ये देख लीजिएगा। थोड़ा सा एफर्ट आपका भी ज़रूरी है, मैं भी खुद इन वर्ड्स को दोबारा देखूंगा ताकि मैं भी इन फ्यूचर इनमें कभी मिस्टेक ना कर पाऊँ। नेक्स्ट है आपका इन इनक्विजिट, इसका मतलब होता है जांच पड़ताल। तो एग्जामिन, इन्वेस्टिगेशन, तो इसके Synonym हो गए। तो इसका जो हमारा राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आप जब इसे इग्नोर कर देते हैं उसे कहते हैं हम इनक्विजिट। और आप एक वर्ड याद रखिएगा यहाँ से, exquisite, E X Q X Q U I S I T, इसका मतलब होता है अत्यंत सुंदर, अत्यंत सुंदर। तो आपको पता है कहाँ पर आपने यूज़ करना है, तो एक मैंने आपको बता दिया है। तो बट इसका जो राइट आंसर था ऑप्शन डी इग्नोर। नेक्स्ट है आपका सोरडिड। सोरडिड का मतलब होता है घिनौना, जघन्य, जिसे कहते हैं ना हम जघन्य अपराध या नीच। और इसके जो हम सिनोनिम्स के पहले बात करते हैं, फिर हम इसके बारे में बात करेंगे जिसका आंसर क्या होगा। सोर्डिड का मतलब हो सकता है सेम वर्ड हो सकते हैं vile, despicable, D E S P I C A B L E. Dishonourable, disgusting, ये आपके सारे हो सकते हैं सॉर्डेड के सिनोनिम्स। बट जो इसका राइट आंसर है, ऑपोजिट वर्ड क्या होगा? ऑपोजिट वर्ड होगा रेप्यूटेबल, मतलब जिसकी रेपुटेशन हो, रेपुटेशन से ही बना आपका रेप्यूटेबल। तो आप ये समझ चुके हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ। ब्लैक, करप्ट आपको या डर्टी आपको पता ही है। फ्रिटर, फ्रिटर का मतलब क्या होता है? फ्रिटर का मतलब होता है जब आप टाइम या अपनी एनर्जी या मनी को वेस्ट करते हैं, उसे कहते हैं फ्रिटर। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सेव। वेस्ट का उल्टा ही आपको पता होता है, सेव है। ड्विंडल का मतलब होता है वीक, वीक यानी क्षीण, तो आप ये ज़रूर याद रखें। नेक्स्ट है आपका टर्बुलेंस। टर्बुलेंस का मतलब होता है, टर्बुलेंस का मुझे हिंदी में नहीं आ रहा है, शेकी कह सकते हैं आप, या फिर हलचल, हलचल टर्बुलेंस होता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा option C peace. Disorder, agitation, fight, ये सारे आपके टर्बुलेंस के सिनोनिम्स हैं। पीस आपका इसका ऑपोजिट वर्ड है जो इसका करेक्ट आंसर है। तो ये थे आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस एंटोनियम्स के, ट्वेंटी हम कवर कर चुके हैं सिनोनिम्स के। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। देखिए आप प्लीज़ इसे शेयर करें, लाइक करें, अपनी फीडबैक ज़रूर दें। मेरी मेहनत करने का तभी फ़ायदा है जब लोग इसे देखेंगे बार बार, अदरवाइज़ तो इट्स अप टू यू कि आप क्या चाहते हैं, वो भी आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। नेक्स्ट है आपका Spelling Test. तो आपको चूज़ करने हैं करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। तो इसका जो हमारी राइट स्पेलिंग होगी वो क्या होगी? ऑप्शन डी रेवरबरेशन। इसका मतलब होता है प्रतिध्वनि, या जिसे हम कहते हैं गूंज, या कहते हैं एको, ई सी एच ओ, या आफ्टर साउंड। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। यहाँ पर आपको चूज़ करना है करेक्ट स्पेल्ड वर्ड कौन सा है। तो यहाँ पर जो एक तो है आपका ऑप्शन बी मिसकैरेज, और बात करते हैं यहाँ पर मिसनॉमर की भी राइट स्पेलिंग है, इसका मतलब होता है गलत नाम। और मिसचीवियस की जो करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी, इसकी स्पेलिंग होगी M I S C H I E V O U S, यानी कि शरारती। और बात करते हैं मिस डेमिनर की, इसका जो करेक्ट स्पेलिंग हुई M I S D E M E A N O R, इसका मतलब होता है दुष्कर्म, दुष्कर्म।
नेक्स्ट है आपका कॉम्प्लीसेंसी। तो यहाँ पर जो करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी, कॉम्प्लेसेंसी का मतलब है यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर, जिसे कहते हैं आत्म संतोष। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका बटेनिकल, यहाँ पर क्या करेक्ट स्पेलिंग होगी, आ, ये है आपकी ऑप्शन ए परटेनिकल। परटेनिकल का मतलब होता है कड़ा, यानी कि वेरी टफ, हार्ड। नेक्स्ट है आपका डेस्परेट, डिस्पेरेट या डेस्परेट। तो इसकी करेक्ट स्पेलिंग तो आपको पता ही होगी, ऑप्शन सी डेस्परेट। आपको पता है डेस्परेट तो आपको पता ही है कि क्या मतलब होता है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर क्या करेक्ट स्पेलिंग होगी, एडवर्टीजमेंट, एडवर्सी, एडवांटेजियस या एडवेंचरस। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी एडवेंचरस। तो ये है आपकी। बाकी आपको मुझे देखिए कमेंट सेक्शन में बताना है एडवर्टीजमेंट की, एडवर्सरी और एडवांटेजेस की करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी। नेक्स्ट है आपका, आपको यहाँ से करेक्ट स्पेलिंग चूज करनी है। तो यहाँ पर जो करेक्ट स्पेलिंग है ऑप्शन बी कैसेट। नेक्स्ट है आपका स्टेगनेशन। स्टेगनेशन की जो करेक्ट स्पेलिंग होगी वो क्या होगी, option B is the right answer. Next आपके पास है कॉन्ट्रैप्शन, कंस्ट्रक्शन, कॉन्ट्राडिक्शन या कंट्रोवर्सी। तो यहाँ पर जो हमारा राइट स्पेलिंग होगी वो है आपकी ऑप्शन सी कॉन्ट्राडिक्शन। बाकी कंस्ट्रक्शन की आपको पता ही है क्या स्पेलिंग होती है। कंट्रोवर्सी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर आप बताना चाहें। नेक्स्ट है आपकी यहाँ पर जो करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी, यहाँ पर जो करेक्ट स्पेलिंग है हमारी possess, P O double S E double S. तो ये थे आपके ten questions on the basis of choose correct spelled word. अब हमारे आएंगे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 51 है which is no longer useful, जो आपके लिए फ़ायदेमंद या ज़रूरत से भरा ना हो उसका क्या वन वर्ड होगा। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए रिडंडेंट। बात करते हैं एफ एफ एफीमेरल का, ऑप्शन बी क्या है, इसका मतलब होता है use for short period of time, अल्पकालिक के लिए आपका जो शब्द है एफीमेरल। बात करते हैं नैक की, ऑप्शन डी जो आपका नैक है, इसका मतलब क्या होता है, आपकी ऐसी जो मतलब आप में ऐसी एबिलिटी होती है कि आप जो टफ चीज़ें हैं उसे भी आप नेचुरली कर सकते हैं, उसका मतलब होता है नैक। स्केप गोट, इसका मतलब बलि, बलि का बकरा जिसे कहते हैं ना, वो होता है आपका स्केप गोट।
नेक्स्ट है आपका that which can't be taken by force, जिसे आप जोर ज़बरदस्ती नहीं ले सकते हैं, इसका मतलब क्या है, वन वर्ड क्या है। तो इसके लिए जो हमारा वन वर्ड है वो है आपका ऑप्शन ए इम्प्रिजनेबल या इम्प्रिजनेबल, इसका जो राइट आंसर है, यानी कि इसे कहते हैं हम अभेद्य। बात करते हैं इनएप्रीहेंसिबल। इन इनएप्रीहेंसिबल का मतलब होता है जो आपकी समझ से बाहर होता है। बात करते हैं इनएक्सेसिबल, तो आपको पता ही है जिसे आप एक्सेस ना कर सके। इम्यूटेबल, इम्यूटेबल का मतलब होता है आपका अडिग, अडिग। आपने एक बात जनरली नोटिस की होगी, जिन भी वर्ड्स में हम इन देखते हैं आपका स्टार्टिंग में, उनमें हमेशा ये आपका ना वर्ड इंट्रोड्यूस होता है। जैसे अगर मैं बात करूं इनविंसिबल, मतलब आप जिसे जीता ना जा सके, अजेय, उसे क्या कहते हैं, इनविंसिबल। तो देखना आपने जिन भी वर्ड्स में, मैक्सिमम वर्ड्स में अगर आपके इन लगा है तो वहाँ पर ना शब्द यूज होगा। जैसे इनएक्सेसिबल, जिसे हम एक्सेस ना कर सके, इन इम्प्रेजेबल, जिसे आप भेद ना सके, अभेद्य। अ पर्सन हु ड्रॉ या प्रोड्यूस मैप्स, जो मतलब मैप्स वगैरह बनाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें कहते हैं हम ऑप्शन बी कैरेटोग्राफर। बात करते हैं कैलीग्राफर। कैलीग्राफर तो आपको, कैलीग्राफी तो आपको पता ही क्या होती है, ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग, तो कैलीग्राफर उससे ही संबंध रखते हैं। लेक्सिकोग्राफर क्या होते हैं, लेक्सिकोग्राफर क्या होते हैं, जो आपकी जो डिक्शनरीज होती है उनको लिखते हैं, उनको कंपाइल करते हैं, उन्हें कहते हैं हम लेक्सिकोग्राफर। कोरियोग्राफर तो आपको पता ही है, डांस सिखाने वाले। नेक्स्ट है आपका person living at the same time, जो आपके मतलब जो दोनों व्यक्ति हैं या कोई भी व्यक्ति है वो सेम टाइम पर साथ हैं या जी रहे हैं, तो उन्हें कहते हैं हम कंटेम्प्ररी। तो कंटेम्प्ररी आपका ऑप्शन ए राइट आंसर है। बात करते हैं आपके कॉस्मोपॉलिटन्स, मतलब जो आपके बहुत से देशों से या अराउंड द वर्ल्ड लोग आते हैं, उन्हें कहते हैं हम कॉस्मोपॉलिटन्स। फिर बात करते हैं हम कॉम्पेट्रियट्स, इसका मतलब होता है हम वतन, जैसे हम सभी हम वतन हैं तो हम क्या हुए, कॉम्पेट्रियट्स। कलीग्स तो आपको पता ही जो आपके साथ में काम करते हैं। A person who can speak only two languages, जो मतलब दो ही लैंग्वेज बोल सकता है या जानता है, उसे कहते हैं बाइलिंगुअल। कहते भी है ना बाइलिंगुअल है, आपका क्वेश्चन पेपर हिंदी में भी है और आपका इंग्लिश में भी है। मोनोलिंगुअल तो हुआ जो आपकी एक ही भाषा जानता है, मल्टीलिंगुअल जो आपकी एक से ज़्यादा कितनी भी भाषा उन्हें जानता हो। लिंग्विस्ट का मतलब होता है जो आपकी भाषाओं के बारे में जानकारी रखता हो।
One who eats too much, जो बहुत ज़्यादा खाता हो उसे क्या कहते हैं हम? उसे कहते हैं हम glutton. Option B is the right answer. Overweight नहीं हो सकता। कॉपलेंट का मतलब होता है जो व्यक्ति में जो फैट होता है या मोटा व्यक्ति होता है उसे कहते हैं हम कॉपलेंट। ओबेस तो आपको पता ही है, मोटापा, ओबेसिटी वहीं से बना है। The crime of betraying one's country, मतलब आ, उस अपराध को आप क्या कहेंगे जो मतलब अपने ही देश से धोखाधड़ी करें, उसे क्या कहते हैं हम? इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए ट्रेसन, यानी कि गद्दार, देशद्रोही, ट्रेटर। ट्रेटर भी होता है, तो आप ये भी याद रखें। आ, बाकी करते हैं हम अगर एलिगेंस का, इसका मतलब क्या होता है? अगर आप किसी भी लीडर को सपोर्ट करते हैं या उनकी आप किसी भी गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं या आप उनके बिलीफ में सपोर्ट रखते हैं तो उसे कहते हैं एलिगेंस। फिडेलिटी का मतलब क्या होता है? अगर आप किसी के प्रति मतलब फेथफुल हैं तो उसे कहते हैं quality of being faithful, fidelity का मतलब। या आप किसी के प्रति ईमानदार हैं, स्पेशली अगर आप बात करते हैं वाइफ और हस्बैंड के रिलेशनशिप के बारे में, तो फिडेलिटी वहाँ आपका यूज़ होता है। A person who has no money to pay off his debts, तो मतलब ऐसा व्यक्ति जिसके पास पैसे नहीं हैं अपने जो उधार को चुकाने के लिए, तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं इनसॉल्वेंट। और बात करते हैं पुअर, तो आपको पता है गरीब होता है। डेस्टिट्यूट का मतलब होता है कि जो व्यक्ति विदाउट मनी रह रहा है, फूड के बिना रह रहा है और बिना होम या शेल्टर के बिना रह रहा है, उसे कहते हैं हम डेस्टिट्यूट। पॉपर, पॉपर का मतलब तो मैंने आपको बताया था कंगाल। तो नेक्स्ट है आपका a test in which cells from diseased organs are removed and tested. जब आप आ, मतलब ऑर्गन्स को निकालते हैं उनकी सेल्स वगैरह को, तो आप उसे टेस्ट करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम बायोप्सी। ऑटोप्सी क्या होता है? ऑटोप्सी आपकी तब होती है जब आपकी तो ना ही हो। ऑटोप्सी का मतलब है कि जब कोई व्यक्ति मर जाता है, उसकी जब आप कॉज जानना चाहते हैं कि उसकी डेथ क्यों हुई है, तब उसका जो भी होता है उसे कहते हैं ऑटोप्सी। ऑपरेशन आपको पता है। एम्प्यूटेशन का मतलब होता है अंग विच्छेदन। तो आपके ये बनते हैं यहाँ से questions. A person who gambles और बेट्स, जो मतलब जुआ वगैरह खेलता है या फिर बैटिंग करता है, उसे क्या कहते हैं हम? उसे कहते हैं हम पंटर। आपने सुना भी होगा, आपकी जो बॉलीवुड मूवीज़ होती हैं उनमें आप पंटर शब्द को सुनते होंगे, तो option A is the right answer. Backer का मतलब होता है जो आपकी मतलब समबडी जो आपकी एक फाइनेंशियल सपोर्ट देता है, उसे कहते हैं बैकर। कस्टमर क्लाइंट तो आपको पता ही है।
A written statement about someone's character usually provided by an employer, मतलब ऐसी स्टेट जो रिटन स्टेटमेंट है आपके कैरेक्टर के बारे में जो आपके एम्प्लॉय एम्प्लॉयर आपको देता है, मतलब जिसके पास आप काम करते थे आप उससे एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेकर जाते हैं या जो भी है उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम टेस्टिमोनियल। मेमोरेंडम का जिसे हम कहते हैं मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ये उस तरीके का है। मेमोरेंडम सर्टिफिकेट लाइसेंस तो आपको पता ही है। A post with little work but high salary, ऐसी पोस्ट जहाँ पर आपको काम कम करना पड़े बट सैलरी आपकी बहुत ज़्यादा है, तो ऐसी कौन सा है, इसे कहते हैं sinecure. Option C is the right answer. Director trustee, ये तो आपको पता ही है। अम्बर्ड्समैन जो आपका लोकपाल होता है, ये गवर्नमेंट ऑफिशियल होता है जहाँ पर आप अपनी किसी भी कंप्लेंट को रजिस्टर कर सकते हैं और आपको एक सॉल्यूशन मिलेगा, ombudsman. The highest point, highest point को हम क्या कहते हैं, हाईएस्ट पॉइंट को कहते हैं हम zenith. Option A is the right answer. Next है आपका loss of memory. Loss of memory को हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम एमनेशिया। और एम्ब्रोशिया का कुछ ऐसा है कि आपकी जो फंगल प्रोडक्ट्स होते हैं, फंजाई वगैरह, उनको शायद हम फूड में यूज़ करते हैं, वो होता है आपका एम्ब्रोशिया। आप इसे खुद फाइंड आउट कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। इंसोमनिया तो आपको पता ही, पूछा भी जाता है, जब आपको नींद ना आने की बीमारी हो उसे कहते हैं हम इंसोमनिया। बाकी डी तो आपको पता ही है, तो यहाँ पर सही क्वेश्चन नहीं है। A speech delivered without previous preparation, जब आप स्पीच को डिलीवर कर देते हैं, जब आप कोई प्रेपरेशन नहीं करते तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम एक्सटेम्पर, एक्सटेम्पर। और बात करते हैं सॉलिलू सॉलिल क्यू, इसका जो मतलब होता है कि जब आप जैसे आप प्ले करते हैं, जो आपका करेक्टर होता है उसमें आप स्पीच देते हैं, उसे कहते हैं हम सलिल क्यू। बात करते हैं रियो रिटोरिक। रिटोरिक का मतलब होता है कि ये भी आपका एक तरीके का वे ऑफ स्पीकिंग ही होता है, या फिर आपका राइटिंग होती है जब आप लोगों को इम्प्रेस करना चाहते हैं, स्पेशली आपका वे ऑफ स्पीकिंग और writing to impress people. Expression तो आपको पता ही है। Murder of a brother, murder of brother क्या होता है आपका, ये होता है आपका फ्रेट्रीसाइड। पेट्रीसाइड होता है जब आप किलिंग ऑफ वंस फादर, मतलब पिता की हत्या। मैट्रीसाइड होगा मदर की हत्या। होमिसाइड या सॉरी पेरिसाइड क्या होता है, पेरिसाइड का मतलब होता है killing of, killing of पेरेंट्स या आपका जो बहुत ही नज़दीक का रिश्तेदार हो उसे कहते हैं हम पेरिसाइड। होमिसाइड का मतलब होता है किलिंग ऑफ वन पर्सन, वो कोई भी हो सकता है, तो आप ये ज़रूर याद रखें। Allowance to wife from her husband on separation, जो तलाक के बाद जो आपको पैसे देने पड़ते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम ऑप्शन डी एलिमनी। और बात करते हैं पेट्रीमनी का मतलब होता है कि जो आपको प्रॉपर्टी होती है वो अपने जो आपके पेरेंट्स से मिलती है या आपके जो दादा परदादा या एंसेस्टर से होते हैं, पूर्वजों से मिलती है, उसे कहते हैं पेट्रीमनी। हाँ, पेरिसमनी क्या होता है? पेरिसमनी होता है, पार्सीमनी होता है आपका जो आ, जब आपकी इच्छा ना हो पैसों को खर्च करने की, उसे कहते हैं पार्सीमनी। ऑप्शन सी है आपका। तो आंसर जो यहाँ पर था वो आपका ऑप्शन डी था, alimony. Practice of employing spies in war, sorry war, जब आप लोगों को या सॉरी वॉर में लोगों को एम्प्लॉय करते हैं स्पाइस, यानी कि मतलब आपके जो जासूस होते हैं उसको क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम एस्पियोनेज। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। और जो आपकी जो स्पाइस थे वो किसने रखे थे? वो आपके अलाउद्दीन खिलजी ने रखे थे। तो आप ये ये भी क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है, तो आप इसे भी ज़रूर याद रखें। और अगर बात करते हैं आपका ऑप्शन ए की, एस्प्लेनेड, इसका मतलब होता है कि जो आपका सी साइड, सी के जो आपके साइड में ओपन एरिया होते हैं जहाँ पर लोग वॉक वगैरह करते हैं, उसे कहते हैं हम एस्प्लेनेड। और बात करते हैं एस्पेड्रिल, ये होता है आपके कैनवस शूज़। और ये ऑप्शन डी है आपका इस्ट्रेंजमेंट, इसका मतलब होता है जब आप अपने स्पाउस के साथ नहीं रह रहे होते हैं उसे कहते हैं हम estrangement. A disease which is spread by direct contact, जब आपको छूने से जो बीमारियां फैलती हैं उन्हें क्या कहते हैं हम? कंटेजियस। जब आप बाकी इन्फेक्टियस, एपिडेमिक, एंडेमिक ये आप जानते ही होंगे। नेक्स्ट है आपका ऑनेस्टी ऑफ कैरेक्टर, इसे क्या कहते हैं हम? ऑनेस्टी ऑफ कैरेक्टर को कहते हैं हम integrity. Option A is the right answer. Rectitude का मतलब होता है कि जब आप मॉरली एक अच्छे तरीके से सोचते हैं उसे कहते हैं हम रेक्टिट्यूड। ऑनर तो आपको पता है, डिग्निटी की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। डिग्निटी का मतलब होता है कि आपका ऐसा बिहेवियर जिससे लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, उसे कहते हैं हम ऑप्शन डी डिग्निटी।
एक्सप्रेशंस ऑफ सिंपथी, इसका क्या क्या इसे कहते हैं हम ऑप्शन बी कंडोलेंस। जैसे जब, अ, किसी की डेथ हो जाती है तो हम उन्हें अपनी संवेदनाएँ देते हैं, तो उसे कहते हैं हम कंडोलेंस। कॉन्ग्रेचुलेशन तो आपको पता है, कॉम्प्लीमेंट है। कंडेम, कंडेम तो आपको पता है, निंदा करते हैं, तो वहीं से ये वर्ड बना है। Those who goes on someone's land without owner's permission, मतलब आप किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी में घुस रहे हैं तो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम trespassers. Trespasser will be punish. तो आपने ये लाइनें पढ़ी होगी, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। बात करते हैं आपके डेलिक्वेंट्स। डेलिक्वेंट्स का मतलब होता है कि जब आप किसी के साथ बहुत बुरे तरीके से बिहेव करते हैं या फिर लॉज को ब्रेक करते हैं, उसे कहते हैं हम डेलिक्वेंट्स। ऑफेंडर्स आपको पता ही है, जो आपके क्राइम्स करते हैं या क्राइम कमिट करते हैं उन्हें कहते हैं ऑफेंडर्स। कल्प्रिट्स आपको पता ही है, दोषी या अपराधी। Sum of money to be paid for freeing a person from captivity. Captivity मतलब जैसे आप वो कर लेते हैं अपहरण, जब अपहरण किसी का होता है उसके जो आप उसे पैसे देते हैं उसे हम क्या कहते हैं, छुड़ाने के लिए पैसे देते हैं उसे कहते हैं हम रैंसम। कंपनसेशन तो तब होता है जब, मतलब मुझे एग्जैक्ट समझाना नहीं आ रहा, बट आप समझते होंगे कि कंपनसेशन कब दिया जाता है, ट्रिब्यूट या पेनल्टी नहीं है। पेनल्टी तो तब होता है जब आपने कुछ गलती की हो, हाँ, आपको उसकी सज़ा मिले, पेनल्टी तो वो होता है। ट्रिब्यूट तो अच्छी चीज़ों के लिए दिया जाता है, कंपनसेशन आप समझ चुके होंगे। और देखते हैं नेक्स्ट जो हमारा है, book giving information about every branch of knowledge. जो कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दे वो उसे क्या कहते हैं हम, उसे कहते हैं हम इंसाइक्लोपीडिया। डिक्शनरी आपको पता है, डायरेक्टरी भी आपको पता है। डाइसर्टेशंस, इसका मतलब क्या होता है, जैसे आप डिग्री के लिए जो आप थीसिस वगैरह लिखते हैं उसे कहते हैं हम dissertation. The practice of submitting a proposal to popular vote, इस, इसे क्या कहते हैं हम, रेफरेंडम। आप इसे ज़रूर सर्च करें, जैसे आपकी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ में हलचल होती रहती है, तख्ता पलट होता रहता है रेफरेंडम वगैरह, तो आप ये ज़रूर याद रखें। Talking about the affairs of other people, generally ये लड़कियाँ बहुत ज़्यादा करती हैं या करती हैं, कुछ नहीं भी करती हैं, तो इसका जो आप समझ सकते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ, गॉसिपिंग। टीजिंग तो आपको पता है, क्रिटिसाइजिंग भी आपको पता है। अ, यहाँ पर एक वर्ड है स्लैंडरिंग। स्लैंडरिंग का मतलब होता है आपकी जब आप किसी की झूठी निंदा करते हैं उसे कहते हैं हम slandering. A per-, a person born और living at the same time as another, देखिए हम कर चुके हैं, ये आपका कंटेम्प्ररी।
That which is certain to happen, ये हमने पहले किया था, जो मतलब होगा ही होगा उसे कहते हैं हम इनएविटेबल या इनएविटेबल। इनविंसिबल मैंने आपको बताया था कि अजेय, तो इनकॉर्जिबल का मतलब होता है, इनकॉर्जिबल का मतलब होता है टू बैड, यानी कि बहुत बुरा। अ गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स, तो ऑफिशियल्स के द्वारा जो गवर्नमेंट चलाई जाती है उसे कहते हैं हम ब्यूरोक्रेसी। और प्लूटोक्रेसी किसे कहते हैं हम? प्लूटोक्रेसी कहते हैं हम जब आपकी जो रिच पर्सन होते हैं, वेल्दियर पर्सन होते हैं, आपकी जो गवर्नमेंट को चलाते हैं उन्हें कहते हैं प्लूटोक्रेसी। बात करते हैं एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी का क्या होता है, जो जब आपकी जो हाई क्लास होती है, यानी कि उच्च वर्गीय वर्गीय समाज होता है, वो आपकी गवर्नमेंट्स को रन करता है, उसे कहते हैं एरिस्टोक्रेसी। मोनार्की होती है जब आपकी गवर्नमेंट जो होती है वो किंग और क्वीन के द्वारा रन की जाती है, उसे कहती है मोनार्की। बात करते हैं हमारे इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल टू डिस्क्राइब, जिसे आप डिस्क्राइब ना कर सके उसके, उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम इनएफेबल। इनएफेबल का जो मतलब ऐसे होता है वो होता है टू ब्यूटीफुल। तो समटाइम ऐसे कहते हैं कि हम आपकी सुंदरता का, सुंदरता के लिए शब्द ही नहीं है, आप you are so beautiful gorgeous, तो इस तरीके से इनएफेबल। मिरेकुलस का तो हम आपको पता ही, मिरेकल यानी कि चमत्कार। स्टुपेंडस, स्टुपेंडस का मतलब होता है इम्प्रेसिव, अति या विशाल जिसे हम कह सकते हैं। एपेलिंग का मतलब होता है, इसका मतलब होता है भय यानी कि डर। Clues available at a scene, जो आपके किसी भी जगह पर जो आपके क्लूज होते हैं, सबूत होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, सर्कमस्टेंशियल। इसका जो राइट आंसर हो गया, कहते हैं ना कि हमने सर्कमस्टेंशियल एविडेंस के आधार पर अदालत इस नतीजे पर पहुंची, तो वही होता है आपके सर्कमस्टेंशियल, मतलब वहाँ पर जो आपके सबूत थे। बात करते हैं डेरिवेटिव, आपको पता ही इनफेरेंशियल। इनफेरेंशियल का मतलब होता है जब आप किसी एक कंक्लूजन पर पहुंचते हैं, जब आपके पास जो एविडेंस होते हैं उसके आ, उसके उस पर आप जब उससे आप एक कंक्लूजन निकालते हैं, सबूतों को मद्देनज़र रखते हुए जो भी आप कंक्लूजन निकालते हैं, जजमेंट देते हैं, उसे कहते हैं हम इनफेरेंशियल। सजेस्टिव तो आपको पता ही है। To surround a place with the intention of capturing it, मतलब आप किसी चीज़, किसी भी प्लेस को हथियाना चाहते हैं, आपकी ऐसी इंटेंशंस है, उसे आप क्या कहते हैं, besiege. Option B is the right answer. Bivouac, इसका जो मतलब होता है, ऑप्शन ए का क्या मतलब होता है, जो आपके टेम्परेरी कैंप्स होते हैं जिसमें आपके टेंट्स वगैरह नहीं होते हैं, उसे कहते हैं बी बी वुक। और इन्वेड तो आपको पता ही है, जैसे सेना लेकर जाना और उसमें शामिल होना और किसी पर हमला कर देना, तो आपका इन्वेड वही होता है। इंटर्न आपको पता है।
नेक्स्ट है आपका one who devotes his life to the welfare and the interest of the other people. देखिए यहाँ पर थोड़ी सी गलती हो सकती थी अगर आपने ध्यान से नहीं देखा, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन मार्टियर दिया गया है तो मार्टियर तो नहीं होगा। यहाँ पर आंसर है वो है आपका एल्ट्रिस्ट, तो option C is the right answer. Martyr तो देखिए जो देश के लिए जान दे। मिनियन का मतलब होता है आपका नौकर भी कह सकते हैं आपका, या फिर कृपा पात्र। फ्यूजिटिव का मतलब होता है भगौड़ा, जैसे वो किंगफिशर वाले थे, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, Vijay Mallya. One who enters without invitation, देखिए क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि जो विदाउट इनविटेशन आता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं हम ऑप्शन डी इंट्रूडर। थीफ भी देखिए इनविटेशन से तो नहीं आता है, बट देखिए सम टाइम आपको द बेस्ट ऑप्शन चूज करना था, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी इंट्रूडर। बर्गलर का मतलब, बर्गलर का मतलब होता है सेंध मार, सेंध मार। आपने हिंदी जो न्यूज़पेपर होते हैं उसमें चोरी हो, जब चोरी की खबर आती है तो सेंध मार शब्द यूज़ करते हैं। वेंडल का मतलब होता है डिस्ट्रॉय। A writer who steals idea from others, जो दूसरों से, दूसरों के आइडियाज़ को चोरी करता है उसे क्या कहते हैं हम, उसे कहते हैं प्लेगरिस्ट। कॉपियर एडिटर नहीं होगा, ट्रांसलेटर भी नहीं होगा, तो option is the right answer. तो ये थे आपके क्वेश्चंस वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के, तो आपको होपफुली पसंद आए होंगे। तो मुझे लगता है अब तक आपने वीडियो लाइक भी कर ली होगी, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। शेयर आप अभी इस वीडियो के एंड होने तक कर दीजिएगा। अपनी फीडबैक है तो वो भी आप ज़रूर शेयर करें। देखिए मैंने यहाँ पर Idiom एंड phrases में आपको ऑप्शंस नहीं दिए हैं बिकॉज़ वीडियो बहुत लंबी हो जानी थी और मुझे टाइप करते करते भी बहुत थकान हो रही थी, तो मैंने सिर्फ आपको यहाँ पर सीधी ही इडियम्स लिख दिए। मैं इसके आपको मीनिंग बताता चलूँगा। मेक माई माउथ वाटर, जब स्पेशली आप डिज़ायर फॉर समथिंग हो सकता है, या फिर टू मेक समवन हंग्री, जब आपको बहुत ही भूख लगी हो या फिर आपको बहुत ही चीज़ कोई पसंद हो, उसे देखकर आपके मुंह में पानी आना होता है, उसे कहते हैं make my mouth water. Next आपका टू ब्रेक अ लेग, इसका मतलब होता है गुड लक, ये आप ज़रूर याद रखें। To break a leg, break a leg यानी कि good luck. Walk the talk, walk the talk होता है जो आप putting your words into action, जो आपकी वर्ड्स हैं उसे आप एक्शंस में कन्वर्ट करते हैं, उसे कहते हैं हम walk the talk. In a tight corner, in a tight corner का मतलब होता है आप आजकल बुरी स्थिति में फंसे हो, यानी कि in a bad position.
The tip of an iceberg, मतलब बहुत बड़ी जो आपकी uh, एक इवेंट है उसका ये एक छोटा सा हिस्सा है, उसे कहते हैं हम the tip of an iceberg. Next है आपका from the horse mouth. From the horse mouth का मतलब होता है कि information from the person directly concern, मतलब एक ऐसे व्यक्ति से आप इंफॉर्मेशन ले रहे हैं जो उस विभाग में, जैसे मान लीजिए आप किसी से पूछें कि जैसे आपका पुलिस का एग्ज़ाम है तो आप किसी पुलिस वाले से पूछें कि भाई आपने एग्ज़ाम कैसे निकाला था, ठीक है, तो उसे कह सकते हैं आप कि the from the horse mouth. Roll up your sleeves, मतलब अब तो आप प्रिपेयर फॉर हार्ड वर्क, मतलब अब तो तैयारी करने वाले हैं, तो आप आपने अभी अपनी स्लीव्स को रोल अप कर लिया होगा, तो prepare for hard work. See eye to eye, मतलब आपका सेम हमारे थॉट्स हो सकते हैं, बी इन फुल एग्रीमेंट, मतलब आपके और मेरे सेम थॉट हैं, आप एक जैसा सोचते हैं, उसे कहते हैं हम see eye to eye. To have cold feet, इसका क्या होगा, जब आप डर में होते to be too fearful to undertake और कंप्लीट एन एक्शन, मतलब किसी काम को करने से पहले जो आपको डर लग रहा है उसे कहते हैं हम to have cold feet. Little by little, ये तो आपको पता ही है, धीरे धीरे। रोज़ कलर्ड ग्लासेस, यानी कि इसका मतलब होता है कि आपका ऐसा चीयरफुल और optimistic view without valid basis, मतलब आपके पास उसके वैलिड रीज़न नहीं है और आप फिर भी ऑप्टिमिस्टिक है, उसे कहते हैं red rose coloured glasses. Beat about the bush, beating about the bush, ये होता है जब आप मतलब इधर उधर की हाँ करे होते हैं, जैसे इंटरव्यू में कहते हैं कि आप you should not beat about the bushes, मतलब आपको इधर उधर नहीं हाँकना चाहिए, यू शुड स्ट्रेट टॉक आपकी होनी चाहिए वहाँ पर। तो आपका बीट अबाउट द बुश कई बार पूछा जाता है, मतलब जब आपका मतलब आप कुछ भी बोल रहे हैं तो ये आप ज़रूर याद रखें। अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, इसका मतलब होता है ऐसे मतलब आपका आ, कुछ फ़ायदा हो जाना। ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का मतलब होता है कि आ, आपको कुछ गलत कहा गया या बोला गया बट वो आपके लिए एक फ़ायदा उससे आपको हुआ, तो अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज ऐसा ही होता है। आप इसे रेफर कर सकते हैं, मतलब इसका जो जनरल मीनिंग होता है वो इस तरीके से ही निकलता है। An arm and leg, very large amount of money को कहते हैं हम एन आर्म एंड लेग। तो देखिए ये थे आपके हंड्रेड क्वेश्चंस। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। जो क्वेश्चंस मैंने पूछे हैं प्लीज़ कमेंट करें, देखते हैं कितने लोग इस वीडियो को देखते होंगे, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। मैं स्पेशली English की वीडियोस पर इतना फोकस नहीं करता हूँ, फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी इसीलिए अपलोड नहीं हो रहे हैं। तो प्लीज़ इट्स अ रिक्वेस्ट, जैसा भी आपको लगे अपनी फीडबैक ज़रूर दें। आपको कुछ भी गलत लगता है आप वहाँ पर भी फीडबैक दे सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारे फुल लेंथ मॉक टेस्ट देख देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good time, take care.